इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Suzlon Stock के बारे में। स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण यह है कि बारह रुपये और पचास पैसे के प्राइस से स्टॉक कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड में रहे। हालाँकि आज के ट्रेनिंग सेशन को छोड़ दें तो पिछले तीन ट्रेनिंग सेशन में स्टॉक में दस रुपये और पचास पैसे से ग्यारह रुपये और पचास पैसे तक के उच्च ऊपरी लेवल को भी ये स्टॉक में टच किया। हालाँकि जो लास्ट ट्रेनिंग सेशन का जो कैंडल था, आज के पहले वाला सेकंड क्लास ट्रेनिंग सेशन का वो एक बियर इस था और हमने कहा कि इस स्टॉक में दस रुपये तक के भी लेवल्स देख सकते हैं। दस रुपये और चालीस पैसे का जो इस स्टॉक में प्राइस है वो बीस मूवी गराज है और उसको ब्रेक करने के बाद मैक्सिमम ये स्टॉक नौ रुपये साढ़े नौ रुपये के प्राइस तक के लेवल्स को भी टच कर सकता है। हालाँकि आप देखेंगे कि इस स्टॉक में फंडामेंटल ये स्टॉक ग्रो करते हुए दिख रहा है और विंड एनर्जी का डिमांड कंटिन्यू करते हुए दिख रहा है, जिसके बाद इसके एमडी ने आकर के कहा कि सत्तर हजार करोड़ के आसपास का डिमांड गवर्नमेंट से किया जाना चाहिए, जिससे किसके आपूर्ति को किया जाएगा। हालाँकि प्राइस जो है वो रोज रोज बढ़ता है, फंडामेंटली रोज रोज चेंज नहीं होते हैं। सुजलॉन को अगर आप फंडामेंटल ही देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये स्टॉक थ्योरी इंप्रूव करते हुए दिख रहा है। लगभग मोर देन 150 प्रतिशत के रिटर्न देने के बाद अगेन ये स्टॉक पिछले तीन महीने से कंसोलिडेशन में है और ये स्टॉक शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल नहीं है। अगर आप इसे स्टॉक को मोर थान सिक्स मंथ होल्ड करना चाहते हैं तो ये एक फेवरेबल रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इस प्राइस पे दिख सकता है, जहां मोर देन 50 प्रतिशत की कॉन्टिन्यूअस डिलीवरी बाइंग से स्टॉक के अंदर हो रही है और जो स्मार्ट इन्वेस्टर है वो सियोल इस स्टॉक को एक ऑमलेट करते हुए दिख रहे हैं। इस स्टॉक के फंडामेंटल को आप देखेंगे तो कंटिन्यूस फंडामेंटल इंप्रूवमेंट होते हुए दिख रहा है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड इस स्टॉक का मोर देन दस प्रतिशत के आसपास है। कंटिन्यूस कंपनी डेट को डिक्रीज करते हुए दिख रही है। कंपनी का लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट प्रॉफिटेबल रिजल्ट था और कंटिन्यूअस ये स्टॉक इंप्रूव करते हुए दिख रहा है, जहां एक फाइल की होल्डिंग भी कंटिन्यूअस बढ़ते हुए दिख रही है। तो शियूली से स्टॉक में पैनिक सेलिंग करके एग्जिट करने की गलती नहीं करें। कॉन्टिन्यूअस स्टॉक डेट कम करते हुए दिख रहे हैं और लगभग आधा डेट जहां तेरह हजार दो सौ करोड़ के आसपास का हुआ करता था, अभी डेट मात्र पैंसठ छह हजार पाँच सौ करोड़ के आसपास का डेट है। तो शियोली से स्टॉक्स को पोर्टफोलियो में बनाए रखें। इस पैनिक सेलिंग का शिकार बिल्कुल भी ना हो, नहीं तो बाद में आपको सीओडी रिग्रेट करना पड़ सकता है।